नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अनील धनोरी आप सभी का स्वागत है कबड़ी1008.com पर और आप सभी को पता है कि आई दिन आपके लिए ये साइट अच्छे से अच्छे खिलाडियों के इंटर्विव आपके सामने लेकर आती है और उनके जीवन प्रिच्च्या के बारे में उ दो चहीते खिलाडिया हमारे साथ आते रहते हैं तो ऐसे ही आज हमारे पास आपके सब के चहीते हर्याना के स्टार खिलाडी जिन्होंने हर्याना में नहीं पूरे भारत में वी देशों में हर्याने का नाम अपने गाउं का नाम चमकाया है तो हमारे साथ है हर्याना के स्ट रेडर लाल बिहुली औरुफ रेतनलाल से भी दर्शकों का नमस्कार भईयो तो रेतनलाल जी हमारे दर्शक शुरू में आपसे ये जानना चाहते हैं कि आपका जीवन प्रीच्च आ है माता पिता के बारे में बताएं और आपके अपने गाओं के बारे में बताएं मेरे गाओं का नाम बियोली है डिस्टिक पानिपत बलोक संवाड़ का मेरे पिता जी का नाम जोगिंदर शिख है और माता का नाम सुनिता देवी है मेरा नाम रतनलाल है वैसे जो पूरा उस नाम लाल से जनते है लाल भी ओली के नाम से से भी लोग वैसे तो आपका नाम लाली फे मसाजगल रतन लाल साथ में बोलते रहते हैं तो आप यह बताये हमें कि आप ने सि्क्शिक कितनी पराप्त की है मैंने बीए किया अभी आपने बीए किया मतलब आप स्कूल कोलिश टाइम में भी खेलते थे हाँ स्कूल कोलिश टाइम में भी खेल लें आपको ये प्रेरणा कहां से मिली कि मुझे कबड़ी खेलना चाहिए कहां से इंट्रस्ट आया आपका कबड़ी में पहले मेरे पिता ज मेरे प्रैक्टिस कराने लगे थे कबड़ी के लिए मेरी जहां तक पता चलाया हमें कि आपके गाउं के टीम भी नहीं थी फिर भी आपने हरियाना के और विद्यस्तों में ऐसा नाम कमाया है इसके पीछे क्या राज है मेरे गाउं की टीम सुरूजे नहीं थी पहले मेरे पित तो आप सिधा डिरेक्ट ओपन में ही आए खिले हैं अपने कबड़ी के इस गेम में तो हम आप से पूछना चाहते हैं कि जब आपने स्टार्टिंग की टोपन से की थी आपको याद है कि आपको पहला बैस्ट्रेडर का किताब कब और कहां पर मिला मुझे पहला बैस्ट्र पूई थी मुझे और बहुत ही तगड़ी टीम खेल रही ती सामने शिर्फ एक जफ़ लगया था और बैस्ट्रेडर निकले था मैं अपको इतने बड़े लेवल पर बैस्ट्रेडर आने के लिए हमें ये बताए लाल जी जब आपके गाउं की टीम नहीं है तो आप किस टी ठीम में पार्टी स्पेट कर रहा अधनुटा हो अच्छा तो आप मतलब कबड़ी हर्याना लेवल पे भी खेल चुके हो पंजाब में ये बताए हमारे दरसकतर जाना चाथे हैं कि आप कभी वीदेशों में भी कबड़ी के जर्य मोगा मिला खेलने का मुझे वीदो से मोगी जाने का काफी मोगा मिला मैं पाकिस्तान में गया था इस याड था वाँ पर इस चैंपिंशीप पर जब आप वीदेश की धरती पे उत्रे खेलने के लिए क्या मनें कोई हैजिटेशन थी क्या मेरा परदर्सनी आपर वैसा ही रहेगा हजिटेशन तो होती है परदर्सन के लिए अच्छा खेलना है हुआ पूरा इंडिया देख रहा है हमें इसलिए थोड़ी आजिटेशन जी जिस्ट है में गराउंड में उतरे हमें यह नहीं पता था कि कौन हमें देख रहा है कौनी सारा कंस्टिटेट मैच पे था हमारा मैच अच्छा खेलना बस तो मतलब आपका प्रदर्शन पाकिस्तान और मतलब सुनाय कानाड़ा भी आप खे कानाड़ा मेरा बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा तो आप यह बताईए जो कनाड़ा की लिग या गेम थे वहां की लिग और खेलो मेरा हर्याना पंजाब की लिग के खेलों में क्या फरक लगा आपको कि जैसे कनाड़ा में लीग होती है वहांपर सभी तगडे प्लेयर जाते हैं यहां पर पपनजाब में होते इसमें थोड़े-बहुत है मिल जाते हैं प्लेयर फोड़ा दिग्कत आई वैसे फिर हम डंदेल के थे मैचों अनुशार आपको तो अब की बार आप खेल डे आप खेलने, मिजल विडेस कब जाने की तिया आपकी कोई आइडिया? अब की बार चल रही है कौजी से य्रोप में जाने की अभी. आपको सुबकामना है हमारे तरफ से लाल जी आपके फैन और हमारे दर्सक आपसे ये जानना चाहते हैं कि आपका लाइफ में कोई यादगार लम्भा कबड़ी को लेकर बिल्कुल जिसको आप बार-बार याद करते हो मुझे सबसे यादगार लमबा है एच अडे में मैं बेकृशन टेटर निकला हो मिए लेले जिनल्सकствен के सबसे यादगार लमबा झा है कोई कबड़ी की वज़ए से कहीं कोई दीन आपको ऐसा लगा हो जिसमें आप प्रोभलम में आए हो या कोई दुख जुडा हुआ ग्राउंड से मुझे ग्राउंड से कभी कोई दुख है कोई प्रोब्लम नहीं हुई हमेशा मुझे ग्राउंड ने खुजी ही दे है तो आप बताना चाहेंगे इस गेम के लिए आपको किस ने स्पोर्ट किया अच्छे से बिल्कुल इस गेम के लिए सरफ से ज्यादा स्पोर्ट मेरे माता कर रहा है उन्हें मुझे कभी खेलने से मना नहीं किया अमेशा साथ दिया मेरा खेलने में तो जैसे हर किसी का कोई ना कोई आडल होता है आप हम यह बताईए कि आपका बैस्ट प्लेयर कोन है एज़े रेडर और एज़े स्टोपर सबसे मेरा बैस्ट रे स्टोपर था वही प्रेना देता रहा मुझे गेम की और मतलब एज़े रेडर आप किसको पसंद गरते हो जिलू मदीना है जिलू मदीना हर्याने की सान है बिल्कुल और आज के टाइम में आपका भी अच्छा दोर चल रहा है जहां तक देखते हैं हम आपने सुनने में आया है और देख और मुझे बहुत ही खुशी होई और बहुत दिल खुश हुआ कि आज मैं ऐसा पहला रेडर बनाए हूँ कि अर्याने का जिसने पंजाम में फोर्ट एक्टर जीता है और इसके साथ ही सुनने में आया था देखने में आया था कि आपने बहुत सारी भाइक भी जीती है और पोर्ड के अलावा आपने जीप भी जीती है तो गाउं में क्या महुल होता है जब आप इतनी बड़ी बड़ी फलब्दिया करते हैं चलो जी ये तो बहुत अच्छी बात होती है कि एक प्लियर को उसका गाउं स्पोर्ट करे तब ही वो बलंदियों को चूता है मात एक प्रेशन और आप से आप कोई आइडिया बता सकते हैं कि आप आज तो कितनी बार तक बैस्ट रह चुके होगे लग बगए पचास से उपर उपर मैं बैस्ट निकल चुका हूँ हूँ पचास से उपरी है कम नहीं है मतलोब क्या क्या जीता है । जैसे न का नवा का पता है हमारे दरसे जानना चाहते हैं। आपने फ़ोंड डीरेक्टर भी जीता है जीप जीता है वाइक भी और इसके रहाभ ये क्या कैसी चीज़ेती है आपने जैसे इनाम ग्यारा जार प्राइज होते थे मोट सेकल होती थी टेक्टर भी जीता मैंने जीप जीती और बाइक से पंदरा बीच के बीच में मैंने बाइक जीती हुई है अगले सीजन के लिए भी जोरदार प्रैक्टिस कर रहे है कि अच्छा के लिए जो हमारे फैन है यही देखते हैं कि इने कैच ना लगे और यह अच्छा के लिए हम भी कोशिश करेंगे कि उनका दिल ना है दुखे हम अच्छा के लेगा प्रियतन करेंगे और आप हमें बताईए कि यूथ को जो आपको फोलो करते हैं जो नए बच्छे कबड़ी खेल रहे हैं कि मुझे भी लाल की तरह रेडर बढ़ना है फेमस होना है तो आप हमीं ये बताएं, यूथ के लिए आप क्या प्रेरना देंगे, क्या मैसिज है हमारे हरियाना और सभी यूथ के लिए आपका पूछना चाहते हैं कि जो कबड़ी 1000.com है 1008.com वाले भाई हैं हम सब ने अच्छे लेवल पे लाइव कि आपकी बार पूरे दिल से और इंटर्विव आप लोगों के चल रहे हैं तो आप इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे कि कबड़ी 1008.com का क्या सिस्टम कहां तक जा सक है इससे कबड़ी को कुछ फाइदा होगा इससे 1008.com से बहुत ही फैदा होगा कबड़ी को क्योंकि यह लाइव दिखा रहा है मैं चोको इससे छोटे बचे वो लाइव देखते हैं मैं चोको इससे प्रेणना मिल रही है हम भी अपने दो बारा देख सकते हैं मैच को या द डी एक 1008.com का इतना टाइम दिया आपका दिल से सुक्रिया करते हैं जी तो दोस्तों ये थे हर्याने के आनबान सान और शटार खिलाडी लाल भी होली उर्फ रतनलाल आप सबी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये इंटर्विव पसंद आया हो लाल जी के बारे में उप बेस्ट से बेस्ट दे पाएंगे आप सबी का सुक्रिया फिर से एक बार इसको लाइक कमेंट सेर और सब्सक्राइब जरूर करें जैक बड़ी चैहर याना